दोस्तों आज की इस वीडियो में एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट करने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसी बात आप सभी लोगों को बताने वाला हूं ना, जिससे आप सभी की तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से होने वाली है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल lost study पर। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि 27 अप्रैल को सबसे पहला एग्ज़ाम होने वाला है और दोस्तों हम तैयारी भी कर रहे हैं। तैयारी हम कर रहे हैं, सैम्पल पेपर हमने खरीद लिए हैं, उस सैम्पल पेपर की मदद से हम तैयारी कर रहे हैं। देखिए, अनाउंसमेंट बताने से पहले सबसे पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं पेपर के बारे में। सबसे पहला पेपर दोस्तों 27 अप्रैल को होने वाला है। मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर आपको तैयारी किस तरह से करनी है। सबसे पहला एग्ज़ाम जो होने वाला है वो दोस्तों 27 अप्रैल को होने वाला है। किसका एग्ज़ाम होने वाला है? 27 अप्रैल को इंग्लिश का एग्ज़ाम होने वाला है। 27 अप्रैल को दोस्तों इंग्लिश का एग्ज़ाम होने वाला है। अगर हम आज से काउंट करते हैं कितने दिन बचे हुए हैं हमारे पास, मान लीजिए आज दोस्तों वीडियो अपलोड हो रही है, 11 तारीख है आज, तो हम अगर एक तरह से अंदाज़ा लगाते हैं, मतलब मिला जुला कर कहें तो हमारे पास अभी दोस्तों 15 दिन ही बचे हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ 15 डेज, 15 दिन बचे हुए हैं। 15 दिन के बाद दोस्तों 27 अप्रैल को पेपर देने जाना है, तो 15 दिन ही बचे हुए हैं तैयारी करने के लिए इंग्लिश की। अब आपको 15 दिन सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश की ही तैयारी नहीं करनी है, क्योंकि इंग्लिश का ही पेपर तो होने नहीं वाला है, बाकी सभी सब्जेक्ट्स बचे हुए। जैसे कि 27 अप्रैल के बाद दोस्तों 5 मई को जो सबसे मेन यानी कि जो सबसे कठिन लग सकता है आपको, 5 मई को किसका एग्जाम होने वाला है? 5 मई को मैथमेटिक्स का होने वाला है। 5 मई को मैथ्स का एग्जाम होने वाला है। 27 को इंग्लिश का होगा, 27 अप्रैल को, 5 को मैथमेटिक्स का होने वाला है। तो मतलब हमें कह सकते हैं कि अगर देखिए 27 और 5, यहाँ दोस्तों देखिए बहुत ही ज़्यादा गैप आप सभी लोगों को देखने को मिल रहा है। कितने दिन का गैप है? 27 तीन दोस्तों लगभग हम कह सकते हैं कि 7.5 दिन का। कितने दिन का? 7 दिन दोस्तों, एक हफ्ते हो जाएंगे, आधा दिन पेपर दे के आइएगा तो आधा दिन तो बचेगा ही ना बस। तो 7 दिन 7.5 दिन का गैप पहले और दूसरे दूसरे एग्जाम के बीच हम देख रहे हैं। अब आपको ध्यान ये देना है कि तैयारी किस तरह से करनी है। तैयारी में आप सभी का साथ देने के लिए मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। मैं आप सभी लोगों को सैम्पल पेपर आप सॉल्व करते रहिए, लेकिन दोस्तों हमने सैम्पल पेपर को एनालाइज किया, वहां से हमने ये नोटिस किया ना कि सवाल जो है ज़्यादा बड़े नंबर के नहीं पूछे गए, मतलब ज़्यादा बड़े सवाल नहीं पूछे गए। जैसे कि नंबर के तो पूछे गए हैं, जैसे कि लास्ट सेक्शन में 4 नंबर का सवाल पूछा गया है। साइंस की बात कर रहे हैं, साइंस साइंस को छोड़िए, इंग्लिश की सबसे पहले बात करते हैं। इंग्लिश में दोस्तों जानते हैं बड़े बड़े सवाल पूछे गए हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इंग्लिश में छोटे सवाल पूछे जाएंगे। जैसे कि लास्ट सेक्शन में 2 सवाल बड़े नंबर के पूछे गए हैं। और देखिए आपको ऐसा क्या लगता है कि अगर आप सभी चैप्टर्स पढ़ लेंगे, सभी चैप्टर्स के सवाल जो रट लेंगे, तो दोस्तों आपका उससे कुछ भी नहीं होने वाला है। क्यों नहीं होने वाला? क्योंकि एग्जैक्ट वो सवाल नहीं पूछेगा। आप सभी लोगों को इंग्लिश की सबसे पहले बात करते हैं। इंग्लिश में आपको क्या करना होगा, इंग्लिश में देखिए लास्ट के सेक्शन यानी कि रीडर की बात कर लेते हैं, इंग्लिश रीडर की बात कर लेते हैं, जैसे कि लिटरेचर की बात कर लेते हैं। तो इंग्लिश लिटरेचर में आप सभी लोगों को सबसे अच्छे क्या है, सवाल जो है रटना बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा नहीं है कि सवाल हम याद करने बैठ जाएं, आपको सिर्फ और सिर्फ कहानी पढ़नी है। और दोस्तों सैम्पल पेपर को देख लीजिएगा कि हाँ इस तरह से सवाल पूछेगा, आप ही बाकी प्रैक्टिस तो आप ही को करनी होगी, प्रैक्टिस आपको करनी है, सवाल को देखकर प्रैक्टिस करनी है, रटना बिल्कुल भी नहीं है। क्या हमने कहा सभी चैप्टर्स को अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, कहानी समझ लीजिएगा, क्योंकि अगर आपने कहानी समझ ली ना तो सवाल किसी भी तरह का कहीं से भी पूछ लिया जाए आप उसे खुद से बनाकर भी लिख सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप रट के जाते हैं, किसी एक पर्टिकुलर सवाल को रट के चले जाते हैं एग्जाम में, मान लीजिए वो ना आया, अगर दोस्तों वो नहीं आएगा तो फिर आप क्या कीजिएगा, तो ये चीज़ आपको करनी है कि अगर रीडर की बात की जाए, लिटरेचर की बात की जाए, तो लिटरेचर में आप सभी लोगों को सवाल यानी कि जितने भी चैप्टर्स टर्म सेकंड एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं उन सभी चैप्टर्स को अच्छी तरह से सीख कर जाना है। और दोस्तों उसी का साथ देने के लिए मैं आप सभी के सामने जैसा कि हाजिर हुआ हूँ। मैं आपको ना कम्युनिटी पोस्ट आप जानते हैं, आप दोस्तों चैनल पे जाइए, सर्च कीजिएगा जैसे ही lost study, यूट्यूब पे जाइए, सर्च कीजिए lost study, चैनल पे दोस्तों क्लिक कीजिए। चैनल पे आप जब क्लिक कीजिएगा तो आप देखेंगे ऊपर दोस्तों काफ़ी सारे सेक्शंस आपको मिलेंगे। एक होगा वीडियोस का, वीडियोस के बाद Playlist, Playlist के बाद कम्युनिटी पोस्ट होगा। तो आपको सिंपल करना यह है कि कम्युनिटी पोस्ट पे दोस्तों एक्टिव आपको रहना है। क्या हमने कहा कम्युनिटी पोस्ट पे आप सभी लोगों को एक्टिव रहना है। क्या खास होने वाला है, खास ये होने वाला है कि जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, पांच सब्जेक्ट्स हैं, उन सभी सब्जेक्ट्स के दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जी हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हर रोज़ दोस्तों हम कम्युनिटी पोस्ट पे जो है पोस्ट करते रहेंगे। क्या मैंने कहा जितने भी चैप्टर्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, सभी सब्जेक्ट्स के सभी चैप्टर्स के most important questions community post पे दोस्तों मैं अपलोड करने वाला हूं। हर एक दिन कम से कम एक सब्जेक्ट से तीन सवाल तो मैं आप सभी लोगों को देने ही वाला हूं। आपको सिंपल करना क्या है, देखिए सभी सब्जेक्ट से सभी सब्जेक्ट से दोस्तों तीन सवाल मैं हर रोज जो है कम्युनिटी पोस्ट पे पोस्ट करूंगा। आपको करना है कि कम्युनिटी पोस्ट पे दोस्तों एक्टिव रहिएगा, मतलब कि हर देखते रहिएगा कि कौन सा सवाल आ रहा है। तो इस तरह से तीन सवाल दोस्तों सभी सब्जेक्ट से अगर आप हर रोज करते हैं ना तो पंद्रह दिन बचा है इंग्लिश का, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस सवाल दोस्तों आप कर लेते हैं इंग्लिश में। इंग्लिश में पैंतालीस सवाल अगर आप कर लेते हैं तो हो ना हो करने का, देखिए सवाल करने का बिल्कुल भी मतलब मेरा ये नहीं है कि आपको रटवा रहा हूँ। सवाल करने का सिंपल मतलब है कि आपको समझ आ जाए कि किस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। देखिए डायरेक्ट सवाल नहीं पूछा जाएगा, मान लीजिए आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि उस लड़की का क्या नाम था उस चैप्टर में, इस तरह से नहीं पूछा जाएगा। आपको जो है पूरे चैप्टर का, यानी कि एक तरह से कहें कि पूरे चैप्टर की समरी आपसे पूछ ली जाएगी। तो ऐसे सवाल मैं आप सभी लोगों को हर रोज़ तीन सवाल दूंगा, इंग्लिश, सोशल साइंस, मैथ्स, किसी भी सब्जेक्ट की बात की जाए सभी सब्जेक्ट्स के तीन सवाल हर रोज़ आप सभी लोगों को कम्युनिटी पोस्ट पे मिलने वाला है। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको करना यह है कि सभी सवालों को कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा और दोस्तों गूगल से या फिर कहीं से भी अपनी किताब से उन सवालों का जवाब आपको पहली बार लिखना है। पहले तो कॉपी किताब में देख लीजिएगा, फिर आपको दोस्तों उसे सीखना है, यानी कि देखना है कि सवाल पूछा किस तरह से गया है, क्या हमें लिखना है, किस तरह से लिखना है, तो आप उसे याद कर लीजिएगा। फिर दोस्तों कहीं भेजिएगा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मुझे भेजिएगा, इससे मेरा कोई भी मतलब नहीं है। सिर्फ आपको मैं सवाल दे रहा हूँ आपकी प्रैक्टिस हो सके। तो तीन सवाल हर रोज़ सभी सब्जेक्ट्स के आप सभी लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में मिलने वाला है, चाहे साइंस की बात की जाए, सोशल की बात की जाए, और ऐसे सवाल देने वाला हूँ ना जो कि दोस्तों एग्जैक्ट टर्म सेकेंड एग्जाम में आप सभी लोगों से पूछे जाने वाले हैं। तो बस यही चीज़ बतानी थी इस वीडियो में मुझे आप सभी लोगों को। और देखिए ऐसे इतना है दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, सवाल तो दूंगा ही दूंगा, उसी के साथ साथ उसके अगले दिन दोस्तों उसका सोल्यूशन भी अपलोड होने वाला है चैनल पे वीडियो के माध्यम से। क्या हमने कहा तीन सवाल सभी सब्जेक्ट्स के देने वाला हूँ हर रोज। उसी के साथ साथ अगर आप सवाल नहीं भी करते हैं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं यानी कि उसके अगले ही दिन सोल्यूशन अपलोड हो जाएगा, तो ऐसा आपको नहीं करना है कि आज चलिए हम सवाल नहीं करते हैं तो आगे तो वीडियो आने ही वाली उसमें से देख के कर लेंगे। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों आप ही आप ही को करना है। तो प्रैक्टिस तो आपको करनी ही होगी, सवाल तो आपको करने ही होंगे, चाहे गूगल से करिए दोस्तों या फिर किताब में से देख के उसे लिखिए, समझिए। लेकिन मैं आपको तीन सवाल, तीन पंजे पंद्रह एक तरह से कहें पांच सब्जेक्ट हैं तो फिफ्टीन क्वेश्चंस आपको हर रोज़ करना ही होगा अगर आप चाहते हैं टर्म सेकंड एग्जाम में अच्छे नंबर्स लाने। चलिए दोस्तों वीडियो अगर आप सभी लोगों को ज़रा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं सत्ताईस अप्रैल पाँच मई, हर दोस्तों एग्जाम के बीच में काफ़ी समय आपको मिल रहा है। आप देखिए तैयार आप किस तरह से कर सकते हैं, तैयार आप इस तरह से कर सकते हैं कि दो या फिर तीन सब्जेक्ट्स को दोस्तों एक दिन में पढ़िए, दो या फिर तीन सब्जेक्ट्स को एक दिन में आप उठाइए। ऐसा नहीं है कि पांचों सब्जेक्ट्स को हम लेके चल रहे हैं। सबसे पहले मान लीजिए, सबसे पहले देखिए इंग्लिश और मैथ्स का एग्जाम होने वाला है, तो आप ये कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद वाले सबसे लास्ट में जो होने वाला है उसे सबसे पहले कीजिए। जैसे कि लास्ट में इंग्लिश का होने वाला, हिंदी का होने वाला है, तो हिंदी का दोस्तों हम उठा ले रहे हैं सबसे पहला सब्जेक्ट, उसके पहले सोशल का होने वाला है। हिंदी, सोशल और साइंस, ये तीन सब्जेक्ट हमने ले लिए हैं। फिर पाँच दिन हमने उन तीनों ही सब्जेक्ट्स को पढ़ा, ऐसे सब्जेक्ट्स को जिसमें हमें ज़्यादा दिक्कत है उसे हमने ज़्यादा समय दिया, जिसमें कम दिक्कत है, जिसे थोड़ा सा आता है उसे हमने थोड़ा कम समय दिया। इस तरह से हमने पाँच छः दिन तीन सब्जेक्ट पढ़े। फिर पाँच छः दिन बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उन सब्जेक्ट्स को हटा देना है जो एग्ज़ाम नज़दीक आने वाला है ना, जिसका एग्ज़ाम होने वाला है, जैसे कि इंग्लिश, मैथ्स और साइंस, इन तीनों सब्जेक्ट्स को आपको पढ़ लेना है। तो इस तरह से आप दोस्तों साइंस यानी कि इंग्लिश का जब एग्ज़ाम होने वाला होगा ना, उसके तीन दिन पहले आप सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश ही पढ़िएगा, बाकी सब्जेक्ट्स को साइड कर दीजिएगा। क्योंकि क्योंकि एग्ज़ाम के बीच में काफ़ी ज़्यादा समय आपको मिल रहा है। समय दोस्तों इतना ज़्यादा है कि अगर आप क्या करते हैं इंग्लिश के एग्ज़ाम से पहले तीन या फिर चार दिन सिर्फ इंग्लिश ही पढ़ते हैं तो भी आपको कोई घाटा नहीं होगा। एग्ज़ाम देने के बाद दोस्तों मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम आएगा, मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम से पहले आप सिर्फ मैथमेटिक्स ही पढ़िएगा, मैथमेटिक्स के बाद दोस्तों साइंस आएगा, साइंस के एग्ज़ाम से पहले सिर्फ साइंस ही पढ़िएगा। इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। दो सब्जेक्ट्स भी आप ले सकते हैं, साइंस के साथ साथ दोस्तों सोशल भी आप करिएगा। जैसे कि मान लीजिए मैं मान के चलता हूँ कि आप छः घंटे पढ़ते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा।
छोड़ दीजिए, छः घंटे मान लीजिए आप पढ़ते हैं तो चार घंटे आप साइंस को दे सकते हैं अगर साइंस का एग्जाम आने वाला है तो, और दो घंटे आप सोशल को दे सकते हैं क्योंकि साइंस के बाद सोशल का आएगा। इस तरह से आप इसे डिवाइड कर सकते हैं। फिर भी अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए कि किस तरह से जो है तैयारी करनी है, किस सब्जेक्ट को कितना समय देना है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। चलिए दोस्तों, वीडियो अगर ज़रा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक कर दीजिए। बताइए कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहेंगे आप दोस्तों सिंपल कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उसके ऊपर वीडियो बन जाएगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।